कभी आपने दूध में सूजी को भिगोकर हलवा बनाया है? यदि नहीं बनाया है तो आप इस तरह से हलवा ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी और सॉफ्ट हलवा बनता है। आज मैं आपको परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ये हलवा बनाना बताऊंगी, तो आप जब भी इस तरीके से हलवा बनाएंगे तो आपको भी ये हलवा बहुत पसंद आएगा। Hello everyone, Neelam's kitchen food में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए मज़ेदार हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है। इसमें हम एक कटोरी सूजी डालेंगे। सूजी मोटी पतली जो भी आपके पास अवेलेबल हो उससे आप ये हलवा बना सकते हैं। जिस कटोरी से हमने सूजी ली थी उसी कटोरी से हम इसमें एक कटोरी दूध डालेंगे। दूध मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है। इसके लिए आप गर्म दूध मत लीजिएगा, या तो ठंडा दूध लीजिएगा या फिर रूम टेम्परेचर पर। और इसे अच्छे से मिला लेना है। और इसे मिलाने के बाद कवर करके 20 मिनट के लिए ऐसे ही रख दीजिए ताकि ये सूजी अच्छे से फूल जाए। अब हम इसके लिए शुगर सिरप बना लेते हैं। इसके लिए एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और जिस कटोरी से हमने सूजी ली थी उसी कटोरी से एक कटोरी चीनी इसमें डाल देंगे और उसी कटोरी से चार कटोरी पानी डालेंगे। और अगर हम इस रेशियो से हलवा बनाएंगे तो हमारा हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा। तो मैंने इसमें चार कटोरी पानी डाल दिया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची डालेंगे। चार हरी इलायची को मैंने हल्का सा दरदरा कूट लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक उबाल आने तक पकाएंगे। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। इसे चम्मच से चला देंगे और चीनी को मेल्ट होने देंगे। हमें इसकी एक तार या दो तार वाली चाशनी नहीं बनाना है, बस इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए इतना ही पकाना है। तो आप देख सकते हैं कि चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और चाशनी में भी उबाल आ गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो अभी हम चाशनी को एक साइड रख देते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर सूजी को रखे हुए 20 मिनट हो चुके हैं और ये सूजी भी बहुत अच्छे से फूल गई है। तो आप देख सकते हैं कि सूजी ने सारे दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है और ये सूजी 20 मिनट में बहुत अच्छे से फूल जाती है। अब मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है और यहाँ पर मैंने उसी कटोरी से एक कटोरी देसी घी लिया है। घी को हम ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा करके इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने अभी एक चम्मच घी कढ़ाई में डाल दिया है। घी को हल्का सा गर्म होने देंगे।
अब मैंने यहाँ पर थोड़े से कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता लिया है। इनको हम मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। इनका हमें कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा रोस्ट करना है। आप चाहें तो इन्हें बिना रोस्ट किए हुए भी डाल सकते हैं, पर इनको हल्का सा घी में रोस्ट करने से इनका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। तो ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब मैंने यहाँ पर थोड़े से नारियल के टुकड़े लिए हैं। मैंने इन्हें चिप्स कटर से इस तरह से काट लिया है। नारियल को लो फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। नारियल बहुत जल्दी रोस्ट हो जाता है। तो ये देखिए हमारा नारियल भी अच्छे से रोस्ट हो गया है। इसे भी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। अभी हम इन्हें साइड में रख देते हैं और सेम कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी और डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और घी जैसे ही मेल्ट हो जाता है हम इसमें ये भीगी हुई सूजी डाल देंगे। सूजी को एक बार चम्मच से चला देंगे। इसके बाद हम इसे कढ़ाई में डाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे। जैसे जैसे ये सूजी भुनती जाएगी इसमें थिकनेस आ जाएगी। तो आप इस तरह से स्पैचुला से मैश करते हुए इसे भूनते जाइए। अब मैं इसमें एक चम्मच देसी घी और डाल देती हूँ। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें घी डाल दीजिएगा। सूजी के हलवा में घी थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है, तभी हलवा टेस्टी बनता है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम करते हुए इसे पकाइएगा। तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और जब इसका इस तरह से हल्का सा कलर चेंज हो जाए तब आप इसमें दो छोटा चम्मच बेसन डाल दीजिए। बेसन डालने से सूजी के हलवे का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। बेसन को भी सूजी के साथ अच्छे से भून लेंगे। इसमें बेसन आपको बाद में ही डालना है क्योंकि बेसन जल्दी भुन जाता है और सूजी को भूनने में थोड़ा सा समय लगता है और इसे भूनने में तकरीबन टोटल पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाता है। मुझे इसे भूनते हुए तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि बेसन और सूजी अच्छे से भुन गए हैं और इसका कलर भी कितना बढ़िया लग रहा है और इसका जो घी है वो भी सेपरेट लग रहा है। तो ये अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें ये शुगर सिरप डाल देंगे जो हमने बनाकर रखी है। शुगर सिरप डालते समय गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। अभी हम गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए और कंटिन्यू चलाते रहेंगे। मैं इसमें दो पिंच ऑरेंज फ़ूड कलर डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये पहले से काफ़ी थिक हो गया है।
और इसे हम जैसे जैसे पकाते जाएंगे ये काफ़ी थिक हो जाएगा। बस आपको ध्यान इस बात का रखना है कि इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है। तो आप देख सकते हैं कि इसका घी भी सेपरेट होने लगा है और इसने कढ़ाई को भी छोड़ दिया है, यानी कि हमारा हलवा अच्छे से पक गया है। अभी ये ठंडा होने के बाद अच्छे से सेट हो जाएगा। तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और थोड़े से इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने गार्निशिंग के लिए बचा लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स को हलवा के साथ अच्छे से मिला देंगे। ड्राई फ्रूट्स ऑलरेडी भुने हुए हैं तो हम इसमें ड्राई फ्रूट्स गैस ऑफ करने के बाद डालेंगे ताकि ड्राई फ्रूट्स में हल्का सा क्रंच बना रहे। तो ये हमारा हलवा सर्व करने के लिए रेडी है, पर मैं इसे हल्का सा ठंडा होने के बाद ही सर्व करूंगी। और ये देखिए, हमने जितना घी लिया था उसमें से इतना घी बच गया है। तो ये हलवा हल्का सा ठंडा हो गया है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। और इसे सर्व करने के बाद जो हमने ड्राई फ्रूट्स बचा कर रखे थे इसके ऊपर डाल देंगे। तो ये हमारा सुपर सॉफ्ट टेस्टी मज़ेदार सूजी का हलवा बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। तो दोस्तों, आप इस तरह से दूध में भिगोकर सूजी के हलवे की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये हलवा ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.